Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal and I am your mentor for upcoming TET examinations. So students, अपनी इस video lecture सीरीज को कंटिन्यू करते हैं और एक नए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा था लेजिस्लेचर के बारे में, हमने तीन जब स्तंभ पढ़े थे अपनी डेमोक्रेसी के, कौन-कौन से हमने देखा था, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, यानी कि न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका। तो आज हम देखेंगे विधायिका के बारे में, यानी कि लेजिस्लेचर के बारे में। अब जैसे कि हम लोग जानते ही हैं कि विधायिका का काम क्या होता है। विधायिका का काम होता है हमारा विधि बनाना, यानी कि टू मेक लॉज। अब देखो मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है समझने वाली कि ये जो लॉज होते हैं ना स्टूडेंट्स, ये दो लेवल पे बन सकते हैं। अब वो दो लेवल कौन-कौन से हैं, तो वो बन सकते हैं हमारे या तो सेंट्रल लेवल पे या फिर स्टेट लेवल पे, यानी कि या तो केंद्र के, अ, स्तर पर या फिर हमारे बन सकते हैं वो राज्य के स्तर पर। तो जो केंद्र स्तर पर बॉडी बनाती है विधि, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं पार्लियामेंट। और वहीं जो हमारी स्टेट लेवल पर बनाती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं विधान मंडल। ये दो बॉडीज हैं जो हमारे लिए क्या काम करती हैं, विधि बनाने का काम करती है। तो सेंटर पे क्या है, पार्लियामेंट यानी कि संसद। वैसे ही हमारे पास स्टेट में हमें क्या मिलेगा, यहाँ मिलेगा हमें विधानमंडल। अब जैसा कि हम लोगों ने सेंटर के बारे में सारी चीज़ें कवर अप करी थी, तो हमने देखा था कि पार्लियामेंट के होते हैं तीन अंग। कौन-कौन? एक तो होते हैं हमारे प्रेसिडेंट साहब, फिर हमारी लोकसभा और उसके बाद राज्यसभा। ये तीन अंग होते हैं। इसी तरीके से सेम टू सेम विधानमंडल में भी हमें तीन अंग देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से? एक होते हैं हमारे गवर्नर साहब यानी कि राज्यपाल, फिर होती है हमारी State Legislative Assembly और एक होती है हमारी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। अगर हिंदी में हम बात करें तो इन्हें हम बोलेंगे राष्ट्रपति, इसको लोकसभा, राज्यसभा, गवर्नर राज्यपाल। अब यहाँ पे याद रखेंगे इसको हम बोलते हैं विधानसभा, असेंबली यानी कि सभा। तो ये है हमारी विधानसभा। और State Legislative Assembly काउंसिल का मतलब होता है विधान परिषद।
तो ये हमारी वो बॉडीज़ हैं जो हमारे लेजिस्लेचर बनाने का काम करती हैं सेंटर पे या फिर स्टेट पे। अब देखो, जो मेन चीज़ हमें यहाँ पे समझने वाली है वो क्या समझेंगे कि जिस तरीके से सेंटर काम करता है पूरे देश के लिए, इसी तरीके से हर एक स्टेट की जो विधानमंडल है वो काम करती है हर अपने अपने राज्य के लिए। लेकिन जो हमारा मेन डिफरेंस है वो क्या है, वो आपको मेनली समझना है कि यहाँ पे जो हमें व्यवस्था देखने को मिलती है वो मिलता है हमें bicameral structure. Bicameral structure यानी कि यहाँ हमें मिलती है द्विसदनीय संरचना। वहीं अगर मैं स्टेट लेवल पे बात करूँ, यानी कि राज्य के लेवल पे बात करूँ, तो यहाँ पे हमारे पास चॉइस है कि या तो ये यूनिकैमरल हो सकता है या फिर ये बाईकैमरल स्ट्रक्चर हो सकता है। मतलब यहाँ पे एक सदनीय संरचना भी हमें देखने को मिल सकती है या फिर द्विसदनीय संरचना भी हमें देखने को मिल सकती है। वो टोटली डिपेंड करता है हमारे स्टेट पर। ठीक, ये बात आपको याद रखनी है। अब देखो, टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले, समझने से पहले एक चीज़ और समझ लेते हैं कि जिस तरीके से हमने देखा था सेंटर में जो हमारे प्रेसिडेंट साहब के काम होते हैं, यानी कि राष्ट्रपति साहब के काम होते हैं, वही स्टेट में हमारे काम होते हैं राज्यपाल साहब के। आप थोड़ा मिलता जुलता देख सकते हो, जब आप अभी समझना शुरू करोगे आपको सारी चीज़ें खुद समझ में आएंगी। जैसा कि राज्यपाल के बारे में तो हम ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं video lecture में, तो हमने देखा था कि बहुत सारी चीज़ें हमारी जो पावर्स मिली हुई हैं राज्यपाल को, फाइनेंशियल पावर्स मिली हुई हैं, लेजिस्लेचर पावर मिली हुई हैं, बहुत सारी हमें देखने को मिलती हैं कि वो प्रेसिडेंट साहब के सेम टू सेम ही है। ठीक है, कुछ डिफरेंसेस है वो हम लोगों ने कवर करे थे। अब देखो, जो हमारी लोकसभा है वो किसकी तरह एक्ट करती है, ये हमारी एक्ट करती है विधान सभा की तरह। ठीक है, और जो हमारी है राज्यसभा वो एक्ट करता है हमारा विधान परिषद की तरह। लेकिन जैसे कि हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे द्विसदनीय संरचना ही हमें देखने को मिलेगी, और ऐसा दिया हुआ है आर्टिकल नंबर 79 में, जहाँ पे राज्यसभा के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये भी गिवन है कि विधान परिषद ज़रूरी नहीं है, जो स्टेट चाहते हैं उनके लिए बना दी जाएगी, जो स्टेट नहीं चाहते हैं वहाँ पर ये नहीं होगी। लेकिन राज्यसभा के बारे में हमें दिया हुआ है आर्टिकल नंबर 79 में। ठीक है, अब देखो मैंने आपको ये कंपैरिजन क्यों बताया, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे अपने video lecture में, वैसे वैसे आप समझते जाओगे कि जिस तरीके से हम लोगों ने पूरा लोकसभा का स्ट्रक्चर पढ़ा था, उसी तरीके से हम देखेंगे किसका, विधानसभा का स्ट्रक्चर, और जिस तरीके से हमने देखा था राज्यसभा का स्ट्रक्चर, उसी तरीके से हमें देखने को मिलता है विधान परिषद का। लेकिन बहुत सारे डिफरेंसेस भी हमें देखने को मिलते हैं। तो जो चीज़ें सिमिलर हैं, जो चीज़ें डिफरेंसेस हैं, उन सबको इस video lecture में हम लोग कवर करते हुए चलेंगे हर एक पार्ट को। तो अब हम शुरू करते हैं किस पार्ट से, अपनी विधानसभा के पार्ट से, कि ये जो विधानसभा है किस तरीके से कार्य करती है, किस तरीके से यहाँ पे मेंबर्स चुने जाते हैं। ठीक है, एक बात और हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे, जैसे कि लोकसभा को हम क्या बोलते थे, निम्न सदन बोलते थे, निम्न सदन या फिर लोअर हाउस बोलते थे। इसी तरीके से हम विधानसभा को भी क्या बोलते हैं, निम्न सदन बोलते हैं। और जिस तरीके से राज्यसभा को हम उच्च सदन बोलते थे, उसी तरीके से विधान परिषद को भी क्या बोला जाता है, उच्च सदन बोला जाता है। ये चीज़ आप यहाँ से याद रखेंगे। तो अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि स्टेट लेवल पे आप ये बताइए कि लोअर हाउस कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे कि मैम वो क्या है, विधानसभा है, यानी कि State Legislative Assembly है। वहीं आपसे पूछ लिया जाए कि उच्च सदन किसे बोला जाता है, तो वो बन जाती है हमारी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, यानी कि विधान परिषद। तो अब हम चलते हैं विधानसभा की तरफ, उसको डिटेल में हम लोग स्टडी करते हैं। तो चलिए अब समझते हैं हम State Legislative Assembly के बारे में, यानी कि विधानसभा के बारे में। अब देखो, जैसे कि हम लोगों ने देखा, जब हमने इसको सेंटर से कंपेयर करा तो हमने इसको क्या नाम दिया था, लोअर हाउस नाम दिया, यानी कि निम्न सदन नाम दिया। लेकिन एक बात आपको इसके बारे में यहाँ पे ध्यान रखनी है स्टेट में, वो क्या, जैसे कि हम लोगों ने अभी अभी देखा कि स्टेट में या तो यूनिकैमरल स्ट्रक्चर हो सकता है या फिर बाई कैमरल स्ट्रक्चर हो सकता है। तो जब हमारे स्टेट में यूनिकैमरल स्ट्रक्चर होगा, यानी कि एक सदन की व्यवस्था करी जाएगी, तो वो जो एक सदन हमारे पास होगा स्टूडेंट्स, वो कौन सी होगी, वो होगी हमारे पास विधानसभा। अब किसी स्टेट में विधान परिषद हो या ना हो, लेकिन विधानसभा आपको मिलेगी ही मिलेगी। इसीलिए इस विधानसभा को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं मेन हाउस, ठीक, क्योंकि ये आपको हर स्टेट में मिलेगा ही मिलेगा। दूसरा, इसको हम एक और नाम से जानते हैं टेम्परेरी। जिस तरीके से लोकसभा को हम टेम्परेरी बोलते थे, यानी कि अस्थायी सदन बोलते थे, इसी तरीके से विधानसभा को भी हम अस्थायी सदन बोलते हैं। दूसरा, इसको एक और नाम दिया जाता है लोकप्रिय सदन। जिस तरीके से लोकसभा हमारी लोकप्रिय सदन के नाम से जानी जाती थी, उसी तरीके से विधानसभा भी। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो इसके मेंबर्स आते हैं स्टूडेंट्स, वो होते हैं डायरेक्टली इलेक्टेड, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से उनका निर्वाचन किया जाता है, प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित, इसीलिए यह लोकप्रिय सदन भी बोला जाता है। और क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली इलेक्टेड लोग आते हैं, तो जैसे कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखा, अपने किसमें, मंत्री परिषद के लेक्चर में देखा था कि जो हमारा मंत्री परिषद होता है वो डायरेक्टली जवाबदेह होता है किसको, विधानसभा को। क्यों? क्योंकि एक तरह से क्या करते हैं, ये जो स्टेट के लोग होते हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं, तो मंत्रिमंडल को हर एक बात इनको बतानी होती है, ठीक है, वो हर एक रूप से जवाबदेह हैं कि स्टेट में क्या चल रहा है, कोई व्यवस्था ठीक से नहीं है तो क्यों नहीं है, ठीक है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे विधानसभा को बतानी पड़ेगी। अब हम बात कर लेते हैं इनके मेंबर्स के बारे में कि मिनिमम मेंबर्स कितने होने चाहिए या फिर मैक्सिमम मेंबर्स। तो ध्यान रखिएगा जो इसका स्ट्रक्चर डिसाइड करा गया है, संरचना इसकी डिसाइड करी गई है, वो बोला गया है कि मिनिमम मेंबर इसके 60 होंगे और मैक्सिमम हो सकते हैं इसके 500 मेंबर्स। लेकिन ऐसा कहीं रिजिड स्ट्रक्चर नहीं दिया गया है। ये किस बेसिस पे डिसाइड हुआ था? क्योंकि स्टूडेंट्स ये हमारा डिसाइड हुआ था पॉपुलेशन बेसिस पे, यानी कि जनसंख्या के आधार पर। अब इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब तो ये हो गया कि भाई जहाँ जनसंख्या ज़्यादा होगी वहाँ हमें ज़्यादा सीट्स देखने को मिलेंगी, जहाँ जनसंख्या कम होगी वहाँ हमें कम सीट्स देखने को मिलेगी। तो जैसे कि अब हम जानते हैं उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला या फिर आबादी वाला स्टेट है, तो वहाँ पे सीट्स भी सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो उत्तर प्रदेश की सीट्स आप याद रखिएगा, यहाँ पे हमें मिलती हैं 403 सीट्स State Legislative Assembly में, और ये पूरे इंडिया की मैक्सिमम है क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन भी सबसे ज़्यादा है। लेकिन अब देखो ये जो स्ट्रक्चर डिसाइड करा गया ना स्टूडेंट्स, ये रिजिड नहीं बनाया गया, इसके बारे में ऐसा नहीं बोला गया कि ऐसा ही होगा, ठीक है। इसीलिए हमें इसके कुछ एक्सेप्शंस भी देखने को मिलते हैं जो हमारे छोटे स्टेट्स हैं वहाँ, जैसे कि मिजोरम हो गया, गोवा हो गया, सिक्किम हो गया, इन सब स्टेट्स में हमें इसका एक्सेप्शन भी देखने को मिलता है, जहाँ पे लगभग हमें 40 के आसपास स्टेट लेजिस्लेटिव मेंबर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आपको एक तो इसके नाम याद रखने हैं, यहाँ से आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे जो लोग आते हैं, यहाँ के जो मेंबर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, डायरेक्टली निर्वाचित किए जाते हैं। दूसरा, नॉमिनेटेड भी होते हैं, जिस तरीके से लोकसभा में नॉमिनेट होते थे किसके द्वारा, वो होते थे हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा। इसी तरीके से सेम टू सेम विधानसभा में भी नॉमिनेटेड आते हैं, यानी कि नामित आते हैं, मनोनीत किए जाते हैं किसके द्वारा, वो करे जाते हैं हमारे गवर्नर साहब यानी कि राज्यपाल के द्वारा। और कौन होते हैं, वो होते हैं हमारे एंग्लो इंडियन। जिस तरीके से लोकसभा में हमारे पास कितने एंग्लो इंडियन होते थे, आंग्ल भारतीय कितने होते थे, दो होते थे, यहाँ पे होते हैं हमारे एक एंग्लो इंडियन, यानी कि एक आंग्ल भारतीय यहाँ पे नॉमिनेट किए जाते हैं किसके द्वारा, गवर्नर के द्वारा यानी कि राज्यपाल के द्वारा। और जो बाकी सारे मेंबर्स होते हैं वो सारे होते हैं हमारे इलेक्टेड यानी कि निर्वाचित लोग हमारे विधानसभा में आते हैं, ठीक। अब देखो इसके बाद आपको क्या बात कर लेते हैं कि जो इसका टर्म होता है यानी कि जो इसका कार्यकाल होता है वो कितने टाइम पीरियड का होता है। तो अगर हम यूजुअली देखें, मतलब यूजुअली का मतलब हो गया कि अगर कोई समस्या नहीं आई, ठीक है, तो जो इनका टर्म होता है यानी कि जो इनका कार्यकाल होता है वो हमें देखने को मिलता है पाँच सालों का। लेकिन ये तब की बात है जब कोई दिक्कत नहीं है। अब ये कम भी हो सकता है और ये ज़्यादा भी हो सकता है। किस केस में कम, किस केस में ज़्यादा, कम किस केस में होगा, तो देखो मान लीजिए जो हमारी गवर्नमेंट है यानी कि जो हमारी सरकार है, ठीक, तो वो क्या है, वो नो कॉन्फिडेंस मोशन में चली जाती है यानी कि वो अपना बहुमत खो देती है। तो उस केस में क्या होगा, जो हमारी लोकसभा यानी कि जो हमारी विधानसभा है वो भंग हो जाएगी और जो उसका कार्यकाल है वो पाँच साल से पहले ही ख़त्म हो जाएगा। या फिर अगर हम मुख्यमंत्री की अकाल मृत्यु हो जाती है, उसका, उस केस में भी क्या होता है कि ये जो विधानसभा होती है वहीं के वहीं डिसॉल्व हो जाती है, यानी कि भंग हो जाती है। लेकिन अब बात कर लेते हैं कि बढ़ती किस केस में है, तो बढ़ती है स्टूडेंट इमरजेंसी के केस में ये बढ़ाई जा सकती है, यानी कि आपातकालीन स्थिति में। और किस तरीके से बढ़ती है ये भी याद रखिएगा। आपातकालीन स्थिति में क्या है कि एक एक साल के टर्म पे हम इसको बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए कि आज आपातकाल लगा, ठीक है, तो मैं एक साल के लिए बढ़ा सकती हूँ, ठीक। अब एक साल का टर्म खत्म हो गया तो मुझे फिर से इसको एक साल के लिए लगाना पड़ेगा। तो आपातकालीन स्थितियों में हम इसके कार्यकाल को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन कुछ केसेस में जो होता है इसका कार्यकाल वो कम भी हो जाता है। किन किन केसेस में, जब मुख्यमंत्री या तो बहुमत खो दे, ठीक है, जो हमारी बहुमत वाली दल वाली पार्टी है वो अपना बहुमत खो दे, तो उस केस में क्या होता है कि जो हमारी विधानसभा है वो क्या हो जाती है, भंग हो जाती है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं इनकी क्वालिफिकेशन किस तरीके से होती है। तो जिस तरीके से हम लोगों ने देखी थी लोकसभा की क्वालिफिकेशंस, क्या देखी थी कि एक तो भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरा हम लोगों ने देखा था कि क्या आ, लिख लेते हैं क्वालिफिकेशंस यानी कि योग्यता। तो हमने देखा था एक तो भारत का नागरिक, दूसरा लोकसभा में हमने क्या देखा था कि मिनिमम एज हमारी कितनी होनी चाहिए, 25। तो सेम वही क्राइटेरिया हम यहाँ पे भी यूज़ करते हैं कि 25 इयर्स की एज होनी चाहिए, ठीक है। फिर तीसरा वही कि किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पे नहीं होने चाहिए। और एक और यहाँ पे कंडीशन होती है जो कि टाइम टू टाइम पार्लियामेंट के द्वारा डिसाइड करी जाती है, यानी कि संसद के द्वारा डिसाइड करी जाती है। और उन कंडीशंस पे अगर कोई पर्सन फुलफिल करता है उन क्वालिफिकेशंस को, तो वो क्या कर पाता है, विधानसभा के मेंबर बनने के लिए वो एलिजिबल हो जाता है, ठीक है। अब अगर हम मान लें कि ये तो हो गई क्वालिफिकेशंस के, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनके ग्राउंड्स पे हम इसको हटा सकते हैं, तो याद रखिएगा वो ग्राउंड्स हैं हमारे, या तो वो अनसाउंड माइंड हो, अनसाउंड माइंड यानी कि दिमागी रूप से अगर कभी कुछ ठीक नहीं है तब, या फिर वो बैंकरप्ट घोषित कर दिया जाए यानी कि दिवालिया घोषित कर दिया जाए, और तीसरा कि जब वो किसी और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर बैठते हों, यानी कि सरकारी में किसी और पद पर बैठते हों तब ऐसा हो सकता है, या फिर उन्होंने कोई ऐसा काम करा हो जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता है, उस कंडीशन में भी हम विधानसभा के किसी मेंबर को उसके पद से हटा सकते हैं, ठीक। तो ये तो बात रही हमारी किसकी, ये बात रही हमारे मेंबर्स की, हमारी विधानसभा के टर्म की कि कितने टाइम तक होता है। फिर हमने यहाँ पे देख लिया कि कितनी लगभग सीट्स हमें देखने को मिलती हैं। मैक्सिमम सीट्स याद रखिएगा वो कहाँ पे है, यूपी में है, क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है। और कितनी सीट्स हैं ये भी याद रखिए कि 403 सीट्स हैं। अब जिस तरीके से स्टूडेंट्स हम लोगों ने देखा था कि लोकसभा की अध्यक्षता कौन करते हैं, वहाँ के स्पीकर करते हैं, और वो जो स्पीकर होते हैं वो कहाँ से चुने जाते हैं, वो हमारे लोकसभा के मेंबर्स में से ही चुने जाते हैं। सेम टू सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी जो अध्यक्षता करते हैं वो कौन करते हैं, विधानसभा के स्पीकर करते हैं। और वो कहाँ से आते हैं, वो इन्हीं मेंबर्स में से आते हैं। तो जैसे हम लोगों ने वहाँ पे देखे थे क्या, एक तो हमने देखा था स्पीकर और एक हमने देखा था डेप्यूटी स्पीकर, यानी कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, या फिर जिसे हम बोल सकते हैं सभासद भी बोल देते हैं। तो ये कहाँ से चुने जाते हैं, ये इन्हीं लोगों में से, यानी कि जो विधानसभा के मेंबर सिलेक्ट होके आते हैं उन्हीं में से चुने जाते हैं। ये बात हम याद रखेंगे। ये बिल्कुल सेम टू सेम उसी तरीके का स्ट्रक्चर आपको यहाँ देखने को मिलेगा जैसा कि हमें लोकसभा में सारी चीज़ें मिलती थी। ठीक है, बिल्कुल सेम टू सेम। अगर मैं बात करूँ SLA और एलएस की, यानी कि लोकसभा की और LEGISLATIVE ASSEMBLY की, तो यहाँ पे आपको स्पीकर के मामले में बिल्कुल सेम स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलेगा। लेकिन एक बात और है कि वहाँ पे हमारे पास स्पीकर के पास कुछ एक्स्ट्रा पावर्स भी होती थी। किस तरह की, कि जब हमारा जॉइंट सेशन होता था तो ये उसको हेड करते थे। लेकिन अब अगर हम स्टेट के केस में बात करें तो यहाँ पे जॉइंट सेशन जैसा कोई प्रावधान हमें देखने को मिलता ही नहीं है। तो इसीलिए ना तो उनके किसी भी जॉइंट सेशन के अध्यक्षता करने की बात ही नहीं आती, क्योंकि यहाँ पे जॉइंट सेशन आपको देखने को मिलेगा ही नहीं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए स्टूडेंट्स एक बात और कि वैसे तो आपको State Legislative Assembly नाम से ही समझ में आ रहा है कि आपको ये कहाँ देखने को मिलती है, राज्यों में देखने को मिलती हैं। लेकिन हमारे पास इसमें, इस केस में तो अपवाद भी देखने को मिलते हैं, और वो क्या, वो ये मिलते हैं कि हमारे पास दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जहाँ पे हमें State Legislative Assembly देखने को मिलती है। जैसा कि अगर आपने ध्यान दिया हो तो जब आपको मैंने बताया था किसके बारे में, प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में जब आपको बताया गया था, तो आपको ये चीज़ बताई गई थी कि State Legislative Assembly के जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं वो सब प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। प्लस दो हमारे ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं, कौन-कौन से, दिल्ली और पुडुचेरी, जो जिसकी विधानसभा भी पार्टिसिपेट करती हैं किसमें, प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में। तो आपके माइंड में क्वेश्चन अराइज होना चाहिए था कि बाकी सारी केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाएं क्यों नहीं करती, क्योंकि वहाँ पे विधानसभाएं है ही नहीं, इसलिए वहाँ की विधानसभाएं पार्टिसिपेट भी नहीं कर पाती। तो याद रखिएगा कि विधानसभा में दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश में देखने को मिलती हैं, कहाँ कहाँ, एक तो हमें मिलती है ये दिल्ली में और एक हमें मिलती है पुडुचेरी में। ये दो जगह ऐसी हैं जहाँ पे हमें विधानसभा देखने को मिलेगी, दिल्ली और पुडुचेरी। ठीक है स्टूडेंट्स, और लास्ट बात जो आपको इसके लिए विधानसभा के लिए ध्यान रखनी है कि जो इसके मेंबर सिलेक्टेड होते हैं वो किस बेसिस पर होते हैं, वो होते हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, यानी कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। मतलब यहाँ पे 18 साल से ऊपर के जितने भी लोग हैं उन सबको वोट करने का होता है अधिकार, और इसी को बोला गया क्या, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कभी ये क्वेश्चन कि जो हमारी विधानसभा होती है और वहाँ के जो लोगों का इलेक्शन होता है, मेंबर्स का इलेक्शन होता है, वो किस बेसिस पे होता है, तो वो होता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, जिसका मतलब होता है कि 18 साल के से ऊपर के जितने भी लोग हैं वो सब वोट देने के लिए या उनके पास वोट देने का अधिकार है, उसी को हमने बोला है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो ये था हमारा पूरा का पूरा स्ट्रक्चर किसका, विधानसभा का। अभी हम बात करेंगे आगे जाके किसकी, कि जो विधानसभा है वो विधायी शक्तियाँ यानी कि जो विधायी कार्य होते हैं उनको किस तरीके से काम करती है, कार्य करती है। लेकिन उससे पहले हम समझेंगे विधान परिषद के जिन स्टेट्स में हम लोगों को विधान परिषद देखने को मिलती है तो उसका गठन किस तरीके से होता है, उसको ख़त्म किस तरीके से किया जाता है, वहाँ के मेंबर्स किस तरीके से आते हैं, उन सब के बारे में बात कर लेते हैं। तो अब हम समझते हैं विधानसभा के बारे में, यानी कि स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में, विधान परिषद। तो जिस तरीके से हम लोगों ने देखी थी अपनी सेंटर में राज्यसभा, उसी तरीके से हमें देखने को मिलती है विधान परिषद। तो जैसे कि राज्यसभा को हम क्या बोलते थे, अपर हाउस बोलते थे, इसी तरीके से इसको भी हम क्या बोलते हैं, उच्च सदन बोलते हैं। और जिस तरीके से हम उसको क्या बोलते थे, परमानेंट हाउस बोलते थे, यानी कि स्थायी सदन बोलते थे, इसी तरीके से इसको भी हम क्या बोलते हैं, स्थायी सदन बोलते हैं। लेकिन बस इन दोनों में एक डिफरेंस जो आपको मेन देखने को मिलेगा वो क्या, कि जो राज्यसभा थी हमारी वो मैंडेटरी थी, मतलब वो कंपलसरी थी, लेकिन विधान परिषद हमारी कंपलसरी नहीं होती है, मैंडेटरी नहीं होती है, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम सेकेंडरी हाउस भी बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, मैंने सेकंड नहीं बोला है, मैंने सेकेंडरी बोला है, ठीक है। यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी हाउस, ये नाम आप याद रखेंगे। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कि इसकी मैक्सिमम सीट्स की और मिनिमम सीट्स की। तो मैक्सिमम सीट्स यानी कि अधिकतम इसमें कितनी हो सकती है, तो मान लीजिए कि एक स्टेट में एक विधानसभा में कितनी सीट्स थी हमारे पास, मान लीजिए 90 सीट्स थी, ठीक है, तो उसकी एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। विधानसभा एक तिहाई अधिकतम, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि अगर कोई स्टेट की विधानसभा है, वहाँ पे 90 सीट्स थी, ठीक है, तो उसका एक तिहाई मतलब कितना, 60 सीट मैक्सिमम हो सकती हैं किसी स्टेट में, ठीक है, अगर उसकी विधानसभा में 90 सीट्स थी, ये बात तब की है। लेकिन अगर हम मिनिमम की बात करें तो मिनिमम का भी यहाँ पे हमें क्राइटेरिया दिया गया और मिनिमम कितनी बोली गई हैं, वो बोली गई हैं 40 सीट्स, यानी कि जो न्यूनतम संख्या हो सकती है हमारी वो हो सकती है 40 और मैक्सिमम हो सकती है विधानसभा के अकॉर्डिंग। और ये भी बिल्कुल सेम सेम उसी पैटर्न पे काम करती है किसके, जनसंख्या के, क्योंकि हम जानते हैं विधानसभा किस तरीके से बनेगी, जनसंख्या के आधार पर बनेगी।
तो अगर विधानसभा में ज़्यादा सीट्स हैं तो इसमें भी ज़्यादा होंगी, विधानसभा में कम सीट्स हैं तो इसमें भी कम सीट होंगी, बिल्कुल उसी तरीके से ये कार्य करेंगी। अब देखिए, अब मेन बात आती है कि ये किसमें आता है, हमारे बाई कैमरल स्ट्रक्चर में आता है, यानी कि द्विसदनीय संरचना में आता है, और ये मैंडेटरी भी नहीं है, अनिवार्य भी नहीं है। तो मतलब क्या हुआ कि इसको बनाने का काम कौन करेगा, इसको बनाने का काम करती है उस स्टेट की विधानसभा। बिल्कुल, कौन करती है इसको, विधानसभा इसको बनाने का काम करती है। लेकिन अब इसके साथ एक कंडीशन और भी है, वो क्या कि अगर किसी स्टेट में विधानसभा ऑलरेडी बनी हुई है तो, सॉरी मैंने गलत बोल दिया, अगर किसी स्टेट में विधान परिषद ऑलरेडी बना हुआ है तो विधानसभा उसको भंग भी कर सकती है, उसको ख़त्म भी कर सकती है। और अगर किसी स्टेट में विधान परिषद बना हुआ नहीं है तो विधानसभा उसका गठन भी कर सकती है। मैंने क्या बोला कि अगर नहीं है तो विधानसभा इसको बना भी सकती है, और अगर है तो विधानसभा इसको ख़त्म भी कर सकती है। ठीक है, अब देखो, लेकिन ये जो इसका ख़त्म करने का प्रोसीजर है या फिर गठन करने का प्रोसीजर है, ये कैसे चलता है वो देखो। मान लीजिए कि किसी स्टेट को अपनी विधान परिषद का गठन करना है या फिर उसको हटाना है, तो अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि उस स्टेट की जो विधानसभा है उसको एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से वो बिल पास करना होगा। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से, यानी कि एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का मतलब क्या हो गया, ये हमारा मतलब हो जाता है कि टू थर्ड मेजॉरिटी, इस मेजॉरिटी से इस बिल को पास करना होगा। और अब यहाँ से पास होने के बाद ये जो बिल है ये कहाँ जाएगा, पार्लियामेंट में जाएगा। बिल्कुल, पार्लियामेंट की अगर मर्जी होगी, ठीक है, तो वो इसको पास कर भी दे सकता है और इसको पास नहीं भी कर सकता। ये टोटली डिपेंड करता है पार्लियामेंट पर। और ध्यान रखिएगा कि इस केस में पार्लियामेंट किसी भी तरीके से बाध्य नहीं है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा कि अरे ये तो स्टेट का काम था, स्टेट को अपनी विधान परिषद चाहिए थी, स्टेट को अपनी विधान परिषद नहीं चाहिए थी, तो इसमें पार्लियामेंट का कहाँ से काम आ गया, यानी कि संसद का कहाँ से काम आ गया। तो देखो स्टूडेंट, ध्यान से समझो, हमने पहले ही दिन देखा था कि जो हमारा इंडिया है वो कैसा है, फेडरल स्ट्रक्चर है, यानी कि कैसा संघीय प्रणाली को भी फॉलो करता है। सेंटर की तो है ही है हमारे पास, लेकिन फेडरल प्रणाली यानी कि संघीय प्रणाली भी हमें देखने को मिलती है। और संघीय प्रणाली में हमें क्या देखने को मिलता है कि सेंटर का स्टेट्स पर कंट्रोल होता है, तो उसी कंट्रोल को स्टैब्लिश करने के लिए, उसी को मेंटेन करने के लिए पार्लियामेंट पे किसी तरीके की कोई बंदिश नहीं है, कोई बाध्य नहीं है स्टेट काउंसिल को लेकर। वो जब तक चाहे जैसे चाहे स्टेट काउंसिल बनाने के लिए कोई अपनी बात नहीं कहेगा या परमिशन उसको नहीं देगा। और अब एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि अगर पार्लियामेंट चाहता है स्टेट काउंसिल बनाना तो उसको केवल और केवल सिंपल मेजॉरिटी से उसको पास करना है। अब ये सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है? सिंपल मेजॉरिटी का मतलब होता है फिफ्टी परसेंट प्लस वन।
इस मेजॉरिटी से उसको पास करना है। और क्या बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि इसके लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशन में किसी तरह के अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं है। सिंपल मेजॉरिटी का मतलब ही ये होता है कि अब हमें किसी भी अमेंडमेंट की यानी कि संशोधन की ज़रूरत नहीं है। वरना आप सोच के देखो कि अगर विधानसभा का हमें गठन करना है या उसको ख़त्म करना है तो बार बार क्या हम अमेंडमेंट करते रहेंगे, संशोधन करते रहेंगे? तो इस चीज़ से बचने के लिए यहाँ पे हमने क्या रखी है, सिंपल मेजॉरिटी रखी है। अब हम देखते हैं विधान परिषद का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी कि उन मेंबर्स की बात कर लेते हैं, उसकी एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं जो इनको चाहिए। तो वही सबसे पहला तो कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, सिटीज़न ऑफ इंडिया। दूसरा, जिस तरीके से राज्यसभा में हम लोगों ने देखी थी जो हमारी एज लिमिट थी वो थी थर्टी, बिल्कुल सेम टू सेम वही हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। और तीसरा, जिस तरीके से हम लोगों ने देखी थी विधानसभा में कि कुछ ऐसी क्वालिफिकेशंस होती हैं जो पार्लियामेंट के through time to time set करी जाती हैं, तो उसको इन्हें फुलफिल करना होता है, तभी एलिजिबल हो पाते हैं किसके लिए, विधान परिषद के मेंबर बनने के लिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ की है विधान परिषद की, उसको समझो। जैसे कि हम लोगों ने अभी तक इसको किससे कंपेयर करते हुए आ रहे हैं, हम कंपेयर करते हुए आ रहे हैं सीधे सीधे इसको राज्यसभा से। लेकिन अब इसमें दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल डिफरेंट है राज्यसभा से। वो क्या क्या, एक तो हम बात करेंगे यहाँ पे स्पीकर की, यानी कि जो इसके चेयरमैन होते हैं उनकी, और एक हम बात करेंगे इलेक्शंस की। अब देखो, अगर मैं राज्यसभा की बात करूँ तो यहाँ पे जो चेयरमैन होते थे हमारे, यानी कि जो हमारे अध्यक्ष होते हैं, वो कौन होते थे, वो होते थे हमारे वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उप प्रधान, उपराष्ट्रपति। अब जैसा कि हम जानते हैं कि जो ये उपराष्ट्रपति होते हैं ये हमारे राज्यसभा का मेंबर नहीं होते हैं। इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि not a member of Rajya Sabha. लेकिन अगर अब मैं विधान परिषद की बात करूं, यानी कि स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात करूं, तो इसके जो चेयरमैन होते हैं और जो वाइस चेयरमैन होते हैं वो दोनों ही किसके, वो दोनों ही हमारी विधान परिषद के मेंबर होते हैं। मैंने क्या बोला दोबारा से सुनिए कि यहाँ पे जो चेयरमैन होते हैं वो कौन होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट, और वो हमारी राज्यसभा के मेंबर नहीं होते हैं। लेकिन जो यहाँ पे हमें चेयरमैन और वाइस चेयरमैन देखने को मिलते हैं, यानी कि जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष देखने को मिलते हैं, वो हमारे विधान परिषद से ही चुने जाते हैं और वो इसी के ही मेंबर होते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा क्योंकि ये दोनों में अलग है। क्योंकि जनरली क्या होता है कि हम लोग किस तरीके से पढ़ाई करते हैं, हम लोग देखते हैं कि लोकसभा को हमने देखा विधानसभा की तरह और राज्यसभा को हम पढ़ लेते हैं विधान परिषद की तरह, लेकिन हम डिफरेंसेस देखना भूल जाते हैं। तो इसलिए ये डिफरेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मेंबर ऑफ, तो याद रखिएगा कि वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर होते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं इनके इलेक्शंस की कि इनके इलेक्शन किस तरीके से होते हैं। तो जैसे हमारी राज्यसभा में क्या होता था कि कुछ इलेक्टेड आते थे और कुछ हमारे आते थे नॉमिनेटेड, इसी तरीके से यहाँ पे भी आएंगे। और जैसे हम लोगों ने देखा कि वहाँ पे किस तरीके से होता था इलेक्शन, वहाँ पे होता था इनडायरेक्टली तरीके से। अब यहाँ पे भी एक तरह से हमें इनडायरेक्ट इलेक्शन ही देखने को मिलता है, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें मिक्सिंग देखने को मिलती है। इसको आप बहुत ध्यान से समझेंगे क्योंकि ये बिल्कुल डिफरेंट स्ट्रक्चर है जितना अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है सारी चीज़ों में। देखो अब हम समझते हैं इसका मेंबर्स का प्रोसीजर। तो वही दो तरह के की होंगे, एक हमारे होंगे क्या, एक होंगे इलेक्टेड, यानी कि एक आएंगे निर्वाचित तरीके से और एक आएंगे हमारे नॉमिनेटेड तरीके से। निर्वाचित और नामित, या फिर जिसे हम बोल सकते हैं मनोनीत। अब ध्यान से समझते रहना, जिस तरीके से मैं लिख रही हूँ उसी तरीके से आप याद रखेंगे। One third, one third, one twelfth, one twelfth, और यहाँ पे याद रखना नॉमिनेटेड में होते हैं वन सिक्स। इसको आप पहले याद रख लो कि ये जो वन सिक्स होते हैं ये डायरेक्टली हमारे किसके द्वारा अपॉइंट होते हैं, सॉरी नॉमिनेट होते हैं, ये होते हैं गवर्नर के थ्रू, यानी कि उस स्टेट के राज्यपाल के थ्रू। और जिस तरीके से हम लोगों ने देखा था कि वहाँ पे चार फील्ड से लोग आते थे, कौन-कौन से आते थे, मैंने आपको याद रखने का तरीका भी बताया था। लास्ट, इसके आगे आप सी लगा लेना, ठीक है। तो लास्ट से हमने क्या देखा था, लिटरेचर से आ सकते हैं, आर्ट से आ सकते हैं, साइंस से आ सकते हैं, सोशल वेलफेयर से लोग आ सकते हैं। तो इन चारों फील्ड से तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन यहाँ पे एक फील्ड और ऐड हो जाता है। तो इसको आप पूरा ऐसा ही याद रखना, क्लास, वहाँ पे था लास्ट और यहाँ पे है क्लास, और यहाँ पे जो लोग जुड़ जाते हैं वो जुड़ जाते हैं कोऑपरेटिव मूवमेंट, यानी कि जो लोग सहयोग आंदोलन में जिन लोगों ने अपना योगदान दिया था वो लोग भी गवर्नर के थ्रू यहाँ पे डायरेक्टली नॉमिनेट करे जा सकते हैं। ठीक है, तो नॉमिनेट वाला समझ में आ गया। अब चलते हैं हम इलेक्शंस वालों की तरफ कि इलेक्शन किस तरीके से होते हैं, कौन-कौन चुनता है। तो ध्यान रखना कि जो हमारे वन थर्ड मेंबर्स होते हैं वो चुने जाते हैं सीधा-सीधा State Legislative Assembly के द्वारा, यानी कि उस स्टेट की विधान सभा के द्वारा। फिर उसके बाद जो हमारे ये वाले वन थर्ड मेंबर होते हैं ये चले जाते हैं वहाँ की म्यूनसिपैलिटीज़ के थ्रू, यानी कि वहाँ के जो स्थानीय स्वशासन के लोग होते हैं, जिस टॉपिक को अभी हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स में कवर करा, उन बॉडीज़ में जो लोग काम करते हैं, उन संस्थाओं में जो लोग काम करते हैं, वो वन थर्ड मेंबर को चुन के भेजते हैं कहाँ पे, विधान परिषद में, यानी कि एक तिहाई यहाँ से आए, एक तिहाई यहाँ से आए। अब हम बात कर लेते हैं इन वन ट्वेल्थ की। ये वाले जो हमारे वन ट्वेल्थ हैं ये चुने जाते हैं स्टूडेंट्स उस स्टेट के टीचर्स के थ्रू, यानी कि उस स्टेट में जो अध्यापक हैं उनके थ्रू ये चुने जाते हैं। अब ये अध्यापक हमारे कौन से होंगे, ये अध्यापक होते हैं हमारे सेकेंडरी लेवल से ऊपर के। सेकेंडरी लेवल हमारा कौन सा होता है, वो होता है हमारा टेंथ का, यानी कि जो टीचर हमारे पीजीटी हैं या फिर जो कॉलेजेस में पढ़ाते हैं, प्रोफेसर्स होते हैं, वो सारे के सारे लोग वन ट्वेल्थ मेंबर को चुन के भेजेंगे विधान परिषद में। फिर आते हैं ये वाले वन ट्वेल्थ लास्ट, तो ये लोग कौन होते हैं, ये होते हैं उस स्टेट के ग्रेजुएट्स, यानी कि ऐसे लोग जिन्होंने स्नातक की डिग्री ले रखी हो, यानी कि तीन साल अपने कॉलेज के कंप्लीट कर रखे हों, वो लोग वन ट्वेल्थ मेंबर्स को चुन के कहाँ भेजेंगे, ये भेजेंगे विधान परिषद में। ठीक है, तो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने देखा स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में। फिर हमने देखा कि हमारे स्टेट लेजिस्लेचर के तीन अंग होते हैं, जिस तरीके से हमने देखा था सेंट्रल लेजिस्लेचर के तीन अंग होते हैं। कौन कौन से, हमने देखा वहाँ पे राज्यपाल के बारे में, और क्या देखा हमने देखा विधानसभा के बारे में, फिर हमने देखा विधान परिषद के बारे में। और आज हमने क्या क्या कवर अप किया स्टूडेंट्स, आज हमने देखा उनके इलेक्शंस के बारे में, नॉमिनेशंस के बारे में, उनके कार्यकाल के बारे में, किस तरीके से हम विधान परिषद का गठन कर सकते हैं, किस तरीके से उसको ख़त्म कर सकते हैं, वो सारा प्रोसेस हमने देखा। अब जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा स्टूडेंट्स, उसमें हम देखेंगे इनकी विधायी शक्तियों के बारे में, या फिर जो इनका विधायी प्रोसेस होता है कि किस तरीके से लेजिस्लेचर बॉडी अपना काम करती है, उसको हम कवर अप करेंगे। तो I hope आपको ये आज का लेक्चर पूरा पसंद आया होगा, आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। तो अगर आपको पसंद आया है, समझ आया है, तो लाइक करना ना भूलें, और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आपको आने वाले सारे नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। प्लस डिस्कशन के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए। All the very best students.